राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं माबंधूं संसकार की बाती चैनल में आपका स्वागत है बंधूं बुद्धवार के दिन मैं आपके लिलाई हूँ श्री गनेश्ची की कथा बंधूं बुद्धवार गनेश्ची का दिन माना जाता है यदि आज के दिन गनेश्ची की इस कथा को सुना जाए तो गनेश्ची हर बिगडे हुए काम को सवार देते हैं गनेश्ची आने वाले संकटों को पहले ही हर लेते हैं बंधों पर इस कधा को जब भी सुने, पूरन विश्वास, सची निष्ठा के साथ और पूरी कधा को सुने बंधों यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें बंधों वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै गनेश भगवान की जरूर लिखें, बोलो गनेश भगवान की जै हो भगवान शिव ने विश्णू को शोडश उपचार युक्त गनपती पूजन की विधी बताई, तब भगवान विश्णू ने गनेश ची की सो दिव्य वर्षो तक उपासना की उनके घोर तब से प्रसन होकर गजानन साक्षात प्रगडवे और बोले मैं तुम्हारे तब से प्रसन हूँ, बोलो क्या जहाते हो विश्णू जी बोले मधु कैटब नाम असुर अतिप प्रबल हो गए है, अतैव उनके वद का उपाय कीजिए श्रीक नेश्ची ने कहा बैकुंठनात, यदि आपने पहले ही मेरा पूजन किया होता, तो अब तक असुर प्रास्त भी हो गए होते विश्णू जी बोले गजानन, मुझे आपका प्रभाव विदित नहीं था, अब आप पही कीजिए, जिससे मैं उन असुरों का वद करने में सफल हो सकूं हेनात, इसके साथ ही मुझे अपनी अनन्य एवं दुरलब भक्ते भी प्रदान करें भग्वान विश्णू की प्रातना संकर, गजानन ने कहा, ऐसा ही होगा रमानात, आपके हाथ उन असुरों का अतिशिक्र वद होगा इस से चतुरानन का भे भी दूर हो जाएगा, और आपको महान यश्ट की प्राप्ती होगी हे विश्णू, अब आपके करें में कोई भी घर नहीं आएगा वर देकर भग्वान गजानन अंतर ध्यान हो गए और भग्वान विश्णू, महा से लोटकर अपने स्थान पर पहुँचे जहां उन्होंने दोनों असुरों को युद्ध के लिए तयार देखा त्रीलोकी नात को वहाँ आया देखकर उनकी और छपटते हुए वे असुर बोले तुम बड़े डरपोख हो विश्णू जी हसे और उन्होंने युद्ध करके शिकर ही मदुकैटप का वद्ध कर दिया जहां उन्होंने भगवान गजानन की अरादना की थी वह स्थान सिद्ध छेत्र के नाम से प्रसिद्ध हो गया शी सूच जी बोले हे रिश्यों महारिशु भिगू ने सौम कांद को गनेश चरित्र का वर्नन करते हुए राजा भीम का व्रितान्थ भी बताया वे बोले राजन भीम कॉंडिन नेपुर का राजा था उसकी पती व्रिता पत्नी का नाम चारू हासिनी था उसका दामपत्ते जिवन सुक से वैतीत हो रहा था क्रिन्तु व्रिधा अवस्था की और अगरसन होने पर भी संतान ना होने का दुख उन्हें पीडित करता था राजा ने रज्य अपने विश्वास पत्र अमात्य को सौप दिया और स्वैम वन को चल दिया वैवन में भ्रवन करता हुआ महारिशी विश्वामित्र के आश्रम में पहुँचा तो महारिशी ने उसकी ओर देखा और पूछा तुम कोन हो और यहां किस उदेश्य से आये हो राजा बोला प्रभो विधर्व देश का राजा हूँ कॉंडिन ने पूर मेरी रायधानी है मेरा नाम भीम है मेरी व्रिद अवस्ता आ पहुँची लेकिन संतान सुक अभी तक प्राप नहीं हुआ इसलिए आपकी सेवा में उपस्थित हुआ हूँ मैं नहीं जानता कि मुझ जैसे कर्तब विनिष्ट एमम धर्मग के विक्ति को भी इस दुर्भाग्य की प्राप्ति क्यों हुई महारिशी ने कहा राजन पुर्व जनम में तुमने भगवान गजानन का अपमान किया था फलस्वरूप इस जनम में निसंतान हो यदि उन्हें प्रसंद कर लो तो तुम्हें अब भी सुन्तान सुक से वन्चित नहीं रहना पड़ेगा राजा ने पुर्व जनम के बृतांत की जिग्यासा व्यक्त की तो महारिशी विश्वामित्र बोले महाराज तुम्हारे कुल में बहुत पहले भीम नाम का एक अन्य प्रतापी राजा हुआ था उसकी पतनी सुन्दर और पती व्रता थी उससे राजा को एक पुत्र की प्राप्ती हुई जो गुंगा बहरा और विकलांग था उसके श्रीर से दुर्गंद आती थी माता पिता ने उसका नाम दक्ष रखा अनेक प्रियासों के बाद भी उस बालक की मुकता और बधिता वा विकलांगता दूर नहीं हुई हे राजन किसी ने राजा को प्रामर्श दिया कि यदि बालक अपनी माता के साथ तीधाटन करे तो संभव है कि इसके रोग दूर हो जाए परमर्श अनुसार राजा के आदेश से रानी अपने पुत्र को लेकर तीधाटन को चल पड़ी मार्ग में चोरों ने उसे लूट लिया यहां तक कि उसके पास जीवन यापन के लिए भी धन नहीं रहा तब उसने एक शिव मंदिर में शरन ली और बालक को वहीं छोड़ कर भिक्षा मांगने है तू एक गाउं में गई पीछे से उस मंदिर में एक धरमग्य ब्राहमन आया उसके श्रीर के सपर्ष मात्र से वह बालक निरोगी हो गया रानी शिवाल्य में लोटी तो अपने पुत्र को सुंदर और निरोगी देखकर बड़ी प्रसन होई उसने ब्राहमन देवता का पता लगाया तो ग्यात हुआ कि वह धरमग्य ब्राहमन गनेश्ची का उपासक था बाद में उसने रानी को भी गनेश्ची की उपासना का उपदेश दिया अब माता और पुत्र दोनों ने भगवान गजानन की उपासना की तो प्रसन होकर गनेश्ची ने स्वपन में कहा कि तुम मेरे परमभक्त महारीशी मुद्गल के पास चाओ उनके उद्यम से तुम्ह अभिष्टों की पूर्ति होना संभव है महारिशी भ्रिगु ने कहा है सोमकांत विश्वा मित्र ने भीम को आगे का वृतान सुनाते हुए कहा कि वो दोनों मुद्गल के आश्रम की खोज में काफी समय तक जंगलों में भटकते रहे तब बाद में एक दिन उन्हें वे आश उठान का उपदेश सिया बंधों गम शबद बहुत ही अधिक शक्तिशाली है यदि आप भी भगवांशी गनेशी के गम शबद का बार बार जब करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी मनों कामना पूरी ना हो सो बंधों गनेश उस्सव के दिनों में ही गम शबद का अधिक से अधिक उच्चारन करें राजा भीम ने जिग्यासा व्यक्त की महमुने आपके शिमुक से यह चरित्र सुनकर मैं अच्चरे चकित हूं एक ब्राहमन के श्रीर का स्पर्ष कर बहने वाली वायुक के स्पर् रहित और सुन्दर कैसे हो गया विश्वामित्र बोले राजन इसमें अश्चरे कैसा भगवान गजानन चाहें तो किसी भी निमित से अभिष्ट प्रदान कर सकते हैं सुनों एक समय की बात है सिंधु देश के एक पल्ली नामक गाम में एक धनिक वैश्य रहता था उसका न पुत्र अपने मित्रों के साथ वन में गया वहां उन लोगों ने एक ऐसी शिला देखी जिस पर कोई मूर्तिस यंकित थी उन्होंने उसे गनेश्वर नाम देकर पूजन अरंब किया और सब ने मिलकर वहां एक मंडब बनाकर सब मनाया उस दिन से अपने सब मित्रों के को चिंता होना स्वर्भाविक था वे उन्हें ढूंते हुए उस जंगल में आए और सब बालकों को उपासना आदी में लगे देखकर उनके माता पिता आदी ने कल्यान से कहा कल्यान तुम्हारे पुत्र ने हमारे बालकों को भी पागल बना दिया है जो अरन्य में पड़ी उस मंडब को गिरा दिया और अपने पुत्र को मानने लगा उसने उस गनेश शिला को उठाकर दूर फैंका और सब बालकों को वहां से भगा दिया महारिश्वी विश्वा मित्र बोले है राजन इस से वैश्य पुत्र बल्लाल को मानसिक पीड़ा हुई उसने पिता से हाथ चोड़ कर निविदन किया पिता जी आप भले ही मुझे दंडित करें लेकिन उन सरवात्मा भगवान गनाध्यक्ष का अपमान ना करें वे अपने भक्तों के सभी विग्णों का हरन करने वाले वा कल्यान कारी देव हैं उनके समान अन्य कोई बड़ा देव नहीं है वेश् अनों को किस प्रकार दूर करता है कल्यान अपने पुत्र को एक पेड़ से दृड़ता पुर्वक बांद कर बोला अब भी अपने भूल सविकार कर लें और गनेश की भक्ती छोड़ कर अपने कारे में लग जा किन्तु पुत्र ने पिता की बास स्विकार नहीं की वह उसे गाली देता हुआ चला गया बालक को अपने पिता की निश्ठुरता पर क्रोध आ गया और उसने पिता को शाप दे डाला तुमने मुझे इस निज्जन वन में अकेला ही निद्यता पुर्वक पांद कर छोड़ दिया है फलस्वरूप तुम बहरे गुंगे अंधे और विक क्लांग होगे काफी समय वितीत होने वह व्रिक्ष से बंधा रहने के कारण बालक ठक गया रसी के बंधन उसके कोमल अंगों में चुब गए इससे अत्यंत पीडित होकर वह भगवान गजा नन को पुकारने लगा और अंत में उनकी और से भी निराश हो गया तो उसने आतम भगत पर ऐसा महान संकट है और आप सुनते ही नहीं पता नहीं आप कहीं हैं भी या नहीं यदि हैं तो फिर आते क्यों नहीं तभी उसने देखा कि सामने से एक ब्राहमन आ रहा है उसने तुरंत बालक के बंधन खोले और सिर पर हाथ फेरते हुए कहा बस तुम्हारी पु को जो शाप दिया है वह सत्य होगा और यह स्थान तुम्हारे नाम पर बल्लाल विनायक के नाम से प्रसिद्ध हो जाएगा इधर कल्यान का श्रीर उसी समय से रोग ग्रस्त हो गया उससे दुरगंद आने लगी वह बहरा गुंगा विकलांग हो गया उसकी दशा देखकर प बड़ी प्रसंता हुई उसने पुत्र से कहा कि पुत्र यह तो बड़ा शुब कारे कर रहा है प्रंतु तेरे पिता की दशा बहुत दैनिया हो गई है उन्हें भी चलकर देख ले वस माता पिता की आज्या मानना भी पुत्र का परम करतव्य है बल्लाल ने उसी प्रकार शा शरनली है इन्हीं भगवान का निरादर करने के कारण पिता जी की ऐसी दशा प्राप्त हुई है उनकी सेवा करना तुम्हारा भी तो करतव्य है क्योंकि पत्नि के लिए पति की सेवा ही सर्वोपड़ी है माता ने कहा पुत्र अपने जनम दाता पिता को शाप से विमुक्त कर दो मैं तुम से विनाई करती हूँ यह सुनकर बल्लाल ने कहा माता मैं तो अब कुछ भी नहीं कर सकता अगले जनम में तुम एक राजा की महारानी बनोगी किन्तु तुम्हारा पुत्र गुंगा बहरा विकलांग और दुरगंध तुम्हारे दक्ष नामक पुत्र का श्रीर निरोग और सुन्दर हो जाएगा हे राजन यह समस्त घटना चक्र उसी वानी के अनुसार घटित हुआ था बोलो श्री गनेश ची भगवान की जये राधे राधे जये श्री कृष्णा बंधू यदि आपको हमारी वीडियो पस